नमस्कार दोस्तों आप सभी का एक बार फिर स्वागत करती हूँ मैं हूँ आपकी दोस्त राशी दोस्तों जोतिश के अनुसार काले घोडे के पैरों पर शनी का विशेश प्रभाव होता है जोतिश के अनुसार घर के मुखे द्वार पर काले घोड़े की नाल लगाने से घर पर किसी की भी बूरी नजर नहीं लगती और घर में बरकत बनी रहती है वास्तु के अनुसार घर में घोड़े की नाल को टांगना शुब होता है प्राचिनकाल से ही काले गोडे के पैरों में लगी नाल का उप्योग करके कई प्रकार से उप्योगी बनाया जाता है आज मैं आपको बताऊंगी काले गोडे की नाल किस तरह आपको माला माल बना सकती है पहला उपाए यदि घर में कलेश रहता हो आर्थिक उनती नहीं हो रही हो या किसी ने तंत क्रिया की हो तो घर के मुख्ये द्वार पर नाल को अंग्रेजी के यू अक्षर की अकार में लगा दें कुछी दिनों में नाल के प्रभाव से सब ठीक हो जाएगा दूसरा उपाए यदि किसी कारे में अर्चन आ रही हो तो शनिवार के दिन काले गोडे की नाल को विधी पूरवक दाहिने हाथ की मध्यमा अंगुली में धारन कर लें आपके बिगरे काम बन जाएंगे और साथ ही धनलाब भी होगा तीसरा उपाए काले घोडे की नाल को यदि काले वस्तर में लपेट कर अनाज में रख दे तो अनाज में विद्धी होती है चोथा उपाए काले घोडे की नाल को यदि काले वस्तर में लपेट कर तीजोरी में रख दे तो धन में विद्धी होती है पांच्वा उपाए काले घोडे की नाल को यदि अंगूटी ये चल्ला बना कर धारन करें तो शनी के दुष्प्रभाव से मुक्ती मिलती है छटा उपाए काले घोडे की नाल को द्वार पर उल्टा लगाओ तो भूत प्रेत ये किसी भी तंत्रमंद से बचाव होता है साथमा उपाए काले घोडे की नाल से चार कील बनवाए और शनी पीड़त व्यक्ती के बिस्तर में चारो पायों में लगा दे लाब होगा तो दुकान के मुख्य द्वार की चोकट पर नाल को अंग्रेजी के यू अक्षर के अकार में लगा दें, आपकी दुकान में ग्रहकों की संख्या बढ़ने लगेगी। दस्वा उपाई, काले घोडे की नाल से एक कील या चला बनवाए, शनिवार की दिन पीपल के पेड़ के नीचे एक लोही की कटोरी में सरसों का तेल भर कर, चला या कील उसमें डाल कर अपना मुख देखे और पीपल के पेड़ के नीचे रख दे, लाब होगा। तो दोस्तों मैंने आपको बताये कि काले घोडे की नाल घर में लगाने से या काले घोडे की नाल को अपयोग करने से आप किस प्रकार माला माल बन सकते हैं। अपनी समस्य और परेशानी को आज ही दूर करें चमतकरी समधान के टोटके रूपायों से। और चमतकारी समधान की बाकी वीडियो के लिए हमारे चैनल चमतकारी समधान को आज ही सब्सक्राइब करें और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक, कमेंट और शेर करना ना भूले